दोस्तों, ration card को Aadhar card से link करने को लेकर के कई सारी स्टेट गवर्नमेंट ने अपने यहाँ निर्देश जारी किए हैं, जिसमें कि अगर आप सभी का भी ration card है और आपको भी सरकार की तरफ से हर महीने आवंटन मिलता है तो आपको भी अपना ration card aadhar card से link करना होगा। तो आज की इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि हम कैसे चेक करेंगे कि हमें ration card से Aadhar card को link करने की ज़रूरत है या नहीं है। अगर link करने की ज़रूरत है तो हम कैसे link करेंगे, पूरा प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। पिछले कुछ दिनों में आप सभी लोगों ने देखा होगा, चाहे ration card हो, पैन कार्ड हो या फिर वोटर आईडी कार्ड हो या जितने भी डॉक्यूमेंट है, हमें लगता है एक दूसरे से गवर्नमेंट उनको link करना चाहती है। अब इसको लेकर के काफ़ी इरिटेटिंग भी होता है कि बीच में गवर्नमेंट एक नया रूल लेके आती है, हमें उसे link करने की ज़रूरत होती है। अब यहाँ पर गवर्नमेंट ये क्यों कर रही है, उसके पीछे रीज़न ये है कि मल्टीपल लोग जो बेनिफिट उठा रहे थे, जिसमें कि कई सारे ऐसे धारक हैं जो कि अभी तक जो सर्विसेज गवर्नमेंट दे रही थी उनका दुरुपयोग कर रहे थे, उसको रोकने के लिए गवर्नमेंट आधार को बेस मान रही है, जिसमें कि आधार आप सभी लोग जानते हैं कि दोबारा बनाया नहीं जा सकता है और इसीलिए गवर्नमेंट इसको हर जगह मॉनिटरी कर रही है। इसमें आप सभी की उंगलियों की छाप और आंखों की जो स्कैनिंग होती है वो दर्ज रहती है और दोबारा से आप सभी का Aadhar card बनाया नहीं जा सकता है। इसलिए अगर आप सभी लोगों ने एक जगह पर एक बेनिफिट ले लिया तो दूसरी जगह आप सभी लोग बेनिफिट नहीं ले पाएंगे। अब one nation one ration card योजना लागू होने की वजह से ये जो योजना है पूरे देश में लागू हो चुकी, जिसमें कि कोई भी व्यक्ति ऐसा है जो उत्तर प्रदेश का है और वो किसी भी दूसरे राज्य जैसे कि बिहार में जाकर के कुछ भी काम करता है तो वहां पर वो अपने ration card पर ही आवंटन ले सकता है। अब यही रीजन है कि गवर्नमेंट ration card को Aadhar card से link कर रही है, जिसमें कि एक दूसरी जगहों पर जो बेनिफिशरी है उसकी आइडेंटिटी को वेरीफाई किया जा सके। तो चलिए, ये तो हो गया कि ration card को Aadhar card से क्यों गवर्नमेंट link कर रही है। अब यहाँ पर हमें अपने ration card को Aadhar card से link करने की जरूरत है या नहीं है, इसको हमें कैसे चेक करना है, तो इसके लिए भी एक सोल्यूशन है। इसके लिए गवर्नमेंट ने मेरा राशन नाम की एक एप्लीकेशन लाई थी, जिसमें कि आप सभी लोग अपना ration card नंबर या फिर अपना आधार नंबर इंटर करके वहां पर आप सभी लोग अपने ration card की डिटेल्स को फेच कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक ration card नंबर यहाँ पर इंटर किया है और इसे मैं यहाँ पर सबमिट करता हूँ। तो आप यहाँ पर देखोगे परिवार में जितने भी सदस्य हैं उनके जो नेम है यहाँ पर शो हो जाते हैं। अब जिसका भी ration card यहाँ पर Aadhar card से link नहीं होगा, आधार सीडिंग के सेक्शन में आप यहाँ पर देखोगे नो लिखा हुआ है, तो आधार सीडिंग यानी कि आधार लिंकिंग सेम ही चीज होती है। तो यहाँ पर अगर नो लिख करके आप सभी को आता है तो आपको भी अपने ration card से आधार को link करने की जरूरत होगी। तो इस तरीके से आप मेरा राशन एप्लीकेशन में आकर के चेक कर सकते हैं कि आपको अपने ration card को Aadhar card से link करने की जरूरत है या नहीं है। अब चेक कर लिया, उसके बाद में अगर यहाँ पर नो लिख करके आता है तो हम link कैसे करेंगे, तो उसके लिए भी गवर्नमेंट ने तीन तरीके के मेथड दिए हैं, जिसमें कि जो भी जिससे आपकी सहूलियत हो, जिस तरीके से आप करा सकें उसको आप link करा सकते हैं।
तो पहला मेथड यहाँ पर यह है कि कई सारी स्टेट गवर्नमेंट ने अपने आधार लिंकिंग के लिए अपनी वेबसाइट पर जो फूड डिपार्टमेंट की वेबसाइट है वहाँ पर लिंक दिया है, जिसपे कि आप ऑनलाइन ही अपने Aadhar card को ration card से लिंक कर सकते हैं, जिसके लिए कहीं पर भी दौड़ने की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन यहाँ पर ये सारी स्टेट में नहीं हो पाएगा, क्योंकि कुछ स्टेट अभी भी ऑफलाइन में वर्क कर रही हैं या फिर कहीं पर भी लॉगिन आईडी की ज़रूरत होती है, तो वहाँ पर आप सभी लोग किसी भी नज़दीक के सीएससी सेंटर पर जा करके वहाँ पर अपना जो Aadhar card है वो ration card से लिंक करा सकते हो। तो ration card को Aadhar card से लिंक करने के लिए आप सभी को इसकी official website N F S A dot G O V dot in पे आना है और यहाँ पर आप सभी को ट्रांसपेरेंसी पोर्टल का एक ऑप्शन मिलेगा, जिसपे कि आप सभी को स्टेट फूड पोर्टल के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अब आपके सामने स्टेट को सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, जिसमें कि आप जिस भी स्टेट से हैं यहाँ पर आपको अपनी स्टेट को चूज कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी स्टेट की जो फूड डिपार्टमेंट की वेबसाइट है वो शो हो जाती है, जिसमें कि आप सभी को यहाँ पर जैसे कि पेज में नीचे की तरफ देखोगे तो link Aadhaar with ration card का एक ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर आप ration card से मोबाइल नंबर को भी लिंक कर सकते हो। यहाँ पर आप सभी को इसी ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर दो तरीके के ऑप्शन आ रहे हैं, जैसे कि आप देखोगे पहला ऑप्शन है EKYC for active card और वही है दूसरा link Aadhaar with deactive card. तो अगर आप सभी का जो है कार्ड डीएक्टिव हो चुका है तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे, अदरवाइज आपको पहले जो ऊपर की तरफ ऑप्शन दिया गया है उस पर क्लिक करोगे तो कैटेगरी के सेक्शन में आप सभी को ration card की कैटेगरी को सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता है, जिसमें कि जिस भी कैटेगरी का ration card बनाया गया है, जैसे कि पात्र गृहस्थी या फिर अंत्योदय अन्न योजना, तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर आप सभी को अपना ration card नंबर इंटर करना है और सर्च करना है। तो जैसे मैंने यहाँ पर सर्च किया है तो आप यहाँ पर देखोगे ration card धारक की जो डिटेल्स हैं वो आ चुकी हैं। अब यहाँ पर ration card aadhar card से लिंक नहीं है। आप यहाँ पर देखोगे Aadhaar is not linked at show हो रहा है। लिंक करने के लिए नीचे की तरफ दो ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें कि link Aadhaar and mobile number का पहला ऑप्शन दिया गया है, वही सेकंड ऑप्शन है सेंड मोबाइल नंबर ओनली। तो यहाँ पर आप सभी लोग अपने ration card से अगर अपना आधार नंबर और मोबाइल नंबर दोनों ही लिंक करना चाहते हो तो पहले ऑप्शन पे क्लिक करोगे। मोबाइल नंबर ही केवल लिंक करना चाहते हो तो सीड मोबाइल नंबर ओनली का ऑप्शन दिएगा, इस पर आप क्लिक करोगे। तो यहाँ पर मैं अपना आधार नंबर और मोबाइल नंबर दोनों ही लिंक करना चाहता हूँ, फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। यहाँ पर आधार नंबर हमें इंटर करना है, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। इसके बाद में सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके Aadhar card से आपका जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी रिसीव होगा। उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करने के बाद में आप अपने Aadhar card को ration card से लिंक कर सकोगे। अब यहाँ पर लिंक होने के बाद में आप सभी को मैसेज शो होगा Aadhaar ऑलरेडी लिंकेड। अगर आप सभी को ऐसा मैसेज शो होता है तो आप सभी का जो ration card है वो Aadhar card से लिंक हो चुका है, अब आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर ये जो प्रोसेस है मैंने वेस्ट बंगाल की वेबसाइट पे बताया हुआ है, सभी स्टेट में इस तरीके का पोर्टल नहीं है। अब यहाँ पर अगर इन दोनों मेथड से भी आप सभी का काम नहीं हो पा रहा है तो ऑफलाइन में आप अपने डिस्ट्रिक्ट फूड इंस्पेक्टर हैं जो कि आपके तहसील में बैठते हैं, वहाँ पर जा कर के आप सभी लोग अपने ration card की कॉपी और आधार की कॉपी सबमिट करोगे, वहाँ से भी आप सभी लोग फ्री में ही अपने ration card को Aadhar card से लिंक करा सकते हो। अब यहाँ पर ये जो इन्फॉर्मेशन है आप सभी लोग ज़्यादातर लोगों तक शेयर करें, जिससे कि जिन लोगों के भी ration card aadhar card से लिंक नहीं है वो सभी लोग चेक कर सकें और उनके जो बेनिफिट है वो सुचारू रूप से बेनिफिट ले सकें, अपने ration card को Aadhar card से वो भी टाइमली लिंक करा सकें। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन आप सभी को देनी थी। वीडियो आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और हाँ, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।